Hello dear students, welcome to Magnet Brains. I am Salik और मैथ्स एजुकेटर, और आज मैं आपको भाई सारे क्वेश्चंस करा दूंगा एक्सरसाइज वन के। जी हाँ, इस क्वेश्चन में, इस एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस होंगे सब क्वेश्चंस हो जाएंगे, सबके सारे पार्ट्स यहाँ पर डिस्कस होंगे। और मैं आपको ये भी बताऊंगा एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो आप लिखेंगे कैसे, अपने आंसर को प्रेजेंट कैसे करेंगे, इस पर भी बहुत डिटेल में बात होगी इस वीडियो में। ओके किड्स, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्लास है भाई exponents and powers. नया चैप्टर स्टार्ट हुआ था अभी, एक ही वीडियो आई थी जिसका नाम था इंट्रोडक्शन टू exponents. यहाँ पर आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया गया था इंट्रोडक्शन मतलब exponents क्या होते हैं। तो आज हम करेंगे भाई पहली एक्सरसाइज के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस हम कर लेंगे। Class 7 Maths की बात हो रही है। क्लास स्टार्ट करने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हर कोर्स सेट में आपको मिलेंगे ncert questions, daily practice problems, most important questions, multiple choice questions, और आपको बहुत कुछ मिल जाएगा, जैसे कि लाइव क्लासेस, लाइव सेशंस आपको मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में, जहां पर आप रियल टाइम में रियल टीचर से अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हैं। क्विक रिवीजन वीडियोस आपको मिलेंगी, पंद्रह पंद्रह मिनट में पूरे पूरे चैप्टर्स आपको पढ़ा दिए जाएंगे और वन शॉट रिवीजन वीडियोस आपको मिल जाएंगी बिल्कुल फ्री में। सब कुछ अवेलेबल है CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए ये सब कुछ आपको मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में हमारे तीनों प्लेटफॉर्म पर, हमारी वेबसाइट पर www.magnetbrains.com, हमारी ऐप पर सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर, और हमारे यूट्यूब चैनल पर भी सब कुछ मिल जाएगा बॉस। ऑल राइट स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन अच्छे हैं और काम के क्वेश्चन है, हम ये सॉल्व करेंगे डिटेल में स्टूडेंट्स। देखिए पहला question, find the value of, value find करनी है भाई, exponents लिखे हुए हैं, वैल्यू फाइंड करनी है। कैसे करेंगे देखिए, बड़ा आसान है। Solution part one, value find करनी है two to the power six, two to the power six, two to the power six का मतलब, two to the power six का मतलब टू की मल्टीप्लाई टू से छह बार होगी, two into two into two तीन, two into two into two, one two three four five और जी भाई सिक्स, एक दो तीन चार पाँच छः। अब आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, दो दो करके भी कर सकते हो, तीन तीन करके भी कर सकते हो, it's up to you, answer वही आएगा। Two two the four, four two the six, four two six होता है ना भैया, two two the four, four two the eight, मैंने ऐड कर दिया था इसको, sorry for that. Two two the four, four two the eight, eight two the sixteen, sixteen two the thirty two, thirty two two the sixty four. बात समझ में आई? तो two to the power six, sixty four, ये आ गया भाई आपका आंसर। लास्ट में आप लिख सकते हो value of, value of Two to the power six is sixty four. बात समझ में आ गई। Two to the four to the eight to the sixteen to the thirty two to the sixty four. Clear है? I hope you understood this very well. All right, value आ गई है। अब हमें करना है नाइन की पावर थ्री, इलेवन की पावर टू, फाइव की पावर फोर। तो भाई पहले क्वेश्चन से ही बिल्कुल सेट हो गया होगा आपका माइंड कि हमें करना क्या है। पहले क्वेश्चन से ही माइंड बिल्कुल सेट हो गया है कि हमें करना क्या है। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से, मैं हो रहा हूँ भाई साइड में। ऑल राइट स्टूडेंट्स, ठीक है, बढ़ते हैं आगे। जी हाँ, नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट ये रहा boss, nine to the power three. Nine to the power three का मतलब नाइन की मल्टीप्लाई नाइन से तीन बार, नाइन की मल्टीप्लाई नाइन से तीन बार, नाइन नाइन जा नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन नाइन जा। अब देखिए अगर आपको आराम से आप मल्टीप्लाई कर पा रहे हैं तो कर लो, टू तो छोटा नंबर था हमने आराम से कर लिया, नाइन भी हम कर सकते हैं, करेक्ट। लेकिन अगर भाई कोई प्रॉब्लम हो रही है नाइन नाइन से एट्टी वन के बाद एट्टी वन की आप नाइन से मल्टीप्लाई नहीं कर पा रहे डायरेक्ट, तो कोई बात नहीं, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन की मल्टीप्लाई नाइन, ऐसे कर लो, नाइन वन जा नाइन, नाइन एट जा कितना हो जाएगा, एट नाइन जा सेवेंटी टू, सेवन टू नाइन आ गया आंसर भाई। All right, value of, value of nine to the power three equal to seven two nine, है ना आसान। Seven hundred twenty nine is the value of nine raise to the power three. Okay kids, कितना आसान है ये, बहुत ज़्यादा आसान है, बस मल्टीप्लाई आपको करना है, मल्टीप्लाई आपसे करना आना चाहिए। और कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम रिगार्डिंग exponents अगर है तो आप जाइए पिछली वाली वीडियो में, नाम है इंट्रोडक्शन टू exponents, वहाँ पर थर्टी फोर्टी मिनट्स में सब कुछ आपको पढ़ा दिया गया है। ओनली थर्टी मिनट्स में सब कुछ आपको पढ़ा दिया गया है, एकदम सेट हो जाएगी माइंड में हर चीज़। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिएगा जल्दी से इसको। ऑल राइट किड्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं थर्ड पार्ट। इलेवन पावर टू, मतलब इलेवन इंटू इलेवन, इलेवन की मल्टीप्लाई इलेवन से करेंगे तो क्या आ जाएगा बॉस, वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। ये आ गया आंसर। इलेवन स्क्वायर डायरेक्ट भी आपको याद होगा, स्क्वायर्स तो सब नंबर के ट्वेंटी तक आपको याद ही होने चाहिए। All right, value of eleven square is one hundred twenty one, that's it. How easy it is. Five to the power four बचा है, इसको आप नोट करिए, फिर वो भी हम कर लेंगे बच्चों। All right, five raise to the power four, Five raise to the power four का मतलब फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से चार बार। Five raise to the power four मतलब five into five into five into five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा सिक्स ट्वेंटी फाइव। ऑल राइट, आप ऐसे भी कर सकते हो, फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से की ट्वेंटी फाइव, फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से की ट्वेंटी फाइव, बीच में multiply as it is, twenty five का square six hundred twenty five, twenty five का स्क्वायर से मेरा मतलब ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव से की सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, स्क्वायर आपको याद होगा इसका। ऑल राइट, ये आ गया boss answer. Value of, value of five raise to the power four is six hundred twenty five. All right, note कर लीजिएगा क्विकली स्टूडेंट्स। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा हो गया है कंप्लीट। अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा भाई स्क्रीन पर। Express the following in exponential form. How easy it is, कितना ज्यादा आसान है ये। देखिए भाई, six into six into six into six, आपको एक्सप्रेस करना है इन एक्सपोनेंशियल फॉर्म। छह की मल्टीप्लाई छह से कितनी बार हो रही है, एक दो तीन चार, तो इसका आंसर आ गया भाई सिक्स टू द पावर फोर। छह की मल्टीप्लाई हो रही है तो बेस छह, कितनी बार, चार बार, तो चार, चार क्या हो जाएगा, एक्सपोनेंट। ऑलराइट, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है बेस क्या है एक्सपोनेंट क्या है, लेकिन कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है कि भाई इसको एक्सप्रेस करो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में और बताइए बेस क्या है और एक्सपोनेंट क्या है। तो आप लिखेंगे here base equal to six, exponent equal to four. यहाँ पर नहीं पूछा है तो हम नहीं लिख रहे। Okay, second part, second part t into t, t की मल्टीप्लाई टी से की दो बार तो t square, b into b into b into b, b की मल्टीप्लाई बी से चार बार हुई तो बी की पावर फोर। बस यही आंसर है भाई, यही आंसर है। T into t, t square, कितना आसान सा question, b into b into b into b, b की पावर फोर, यही बॉस है answer. All right, yes students, I hope आपको समझ में आ गए हैं, बहुत बढ़िया, ये आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स। नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से।
ऑल राइट किड्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर प्यारे बच्चों, five into five into seven into seven into seven. इस बार फाइव भी हो रही है मल्टीप्लाई, फाइव की भी और सेवन की भी। तो देखिए five into five into seven into seven into seven, तो ये हो जाएगा बॉस फाइव इंटू फाइव मतलब फाइव की power two, seven into seven into seven, seven की मल्टीप्लाई सेवन से तीन बार तो सेवन की power three multiply. All right, exponential form में ही लिखना था तो यही आपका आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स, यही आपका आंसर हो जाएगा, यही आंसर है भाई, क्योंकि आंसर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में देना था, ये लिखा हुआ एक्सपोनेंशियल फॉर्म, आंसर में पावर्स होनी चाहिए। करेक्ट स्टूडेंट्स, आ गया समझ में? चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, fifth part, two into two into A into A. Two into two का मतलब टू की मल्टीप्लाई टू से दो बार, टू का स्क्वायर, ए की मल्टीप्लाई से दो बार, ए का स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब दो बार मल्टीप्लाई। बात समझ में आई? यही है आंसर। ओके, सिक्स्थ पार्ट और देख लो भाई, A into A into A, कितने ए हैं भाई? तीन ए हैं मल्टीप्लाई में। सी कितने हैं? एक दो तीन चार सी है मल्टीप्लाई में। C into C into C into C और डी एक ही है भाई, करेक्ट। देखिए बच्चों, A into A into A, ये हो गया ए क्यूब, ए की पावर तीन, ए की मल्टीप्लाई ए से तीन बार हो रही है। C into C into C into C, एक दो तीन चार, सी की पावर फोर इंटू डी, यही आ जाएगा बॉस आंसर। क्लियर? आसान आसान से क्वेश्चन, बहुत ज्यादा आसान ये क्वेश्चन। ओके स्टूडेंट्स, पिछला चैप्टर था हमारा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, बहुत ज़्यादा आसान था वो, और मुझे ये उससे भी ज़्यादा आसान लग रहा है। आप बताइए आपको कौन सा चैप्टर ज़्यादा आसान लग रहा है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन या ये वाला? कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताना है students. Algebraic expression, perimeter area, उससे पहले भाई ट्रायंगल्स, रेशनल नंबर्स, ये सारे चैप्टर्स मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। इन सब चैप्टर्स के कॉन्सेप्चुअल वीडियोज, ncert क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट, सारे concepts, one shot revision, MIQs, MCQs, सब कुछ आ चुका है। प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाइए प्लेलिस्ट में और देख लीजिएगा अगर आपने चैप्टर्स नहीं पढ़े तो। ओके, प्लेलिस्ट में जाइएगा, मेरे नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी और आराम से आप अपना रिवीजन कर सकते हैं, आराम से आप प्रैक्टिस तैयारी कर सकते हैं स्टूडेंट्स। प्रिपरेशन बहुत बढ़िया से हो जाएगी। और ये क्वेश्चन हमारा हो गया कंप्लीट। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स।
Express each of the following numbers using exponential notation, मतलब इनको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में रखना है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना है। कैसे करेंगे भाई, देखिए कितना आसान है ये, कितना ज्यादा आसान है। कैसे करेंगे देखिए, आप समझ जाइए कॉन्सेप्ट, एक क्वेश्चन से ही बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कैसे करेंगे। क्या गिवन है भाई, 512 गिवन है। आपको क्या करना है, 512 का प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, इस तरह से जो करते हैं, मतलब डिवाइड करना है प्राइम नंबर से 512 को। तो prime number, smallest prime number 2 है, 2 से डिवाइड हो जाएगा क्या, लास्ट डिजिट इवन है, 2 से हो जाएगा। डिविजिबिलिटी ऑफ 2 आपको आती होगी। 2 से मैंने डिवाइड किया तो ये हो गया भाई 256। लास्ट में 6 है, अगेन 2 से डिवाइड हो जाएगा 128। लास्ट में 8 इवन नंबर अगेन 2 से हो जाएगा। लास्ट में फिर 4 इवन अगेन 2 से हो जाएगा, फिर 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 2 से हो जाएगा। कब तक करना है, जब तक आंसर 1 नहीं आता। ये आ गया 1। ऑल राइट, ये कुछ भी नहीं है, ये प्राइम फैक्टराइजेशन है। You know very well about prime factorization, that's it. All right, so ये फेयर वर्क है भाई, आप लिख सकते हो 512 equal to, this is fair work, ये मैं फेयर पे किया मैंने वर्क किया, 2 into 2 into 2 into 2, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 2 की पावर 9, 2 to the 4 to the 8 to the 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। जी हाँ, ये आ गया answer, where 2 is base and 9 is exponent. Express each of the following numbers using exponential notation. जी हाँ, 512 को हमने एक्सप्रेस कर दिया एक्सपोनेंशियल नोटेशन में, where 2 is base and n is exponent, 2 and 9 is exponent. All right, आ गया समझ। बिल्कुल ऐसे ही हम नेक्स्ट पार्ट करेंगे, 343, 729, 3125। ऑल राइट, चलिए सेकंड पार्ट। स्टूडेंट्स इसको नोट कर लीजिएगा आप जल्दी से। Okay, note it down quickly. All right kids, second part देख लेते हैं जल्दी से।
343 करो भाई, 343। लास्ट में क्या है, लास्ट में इवन नंबर नहीं है, 2 से नहीं होगा, 3 से चेक करो। इनका सम कर लो, 4 5 6 7 8 9 10। Sum of digits is not divisible by 3, sum of digit is 10, 10 is not divisible by 3, it means this is also not divisible by 3। तो भाई 3 से नहीं होगा तो किसी और नंबर से चेक करो, 7 से चेक कर लो, 7 4 ज़ा 28 बचा 6 और 3 63 हो गया भाई। 7 4 ज़ा 28 63, 7 9 ज़ा 63, 49 also divisible by 7, 7 7 ज़ा 49, और ये आ गया answer 343 can be written as 7 into 7 into 7 mean 7 raised to the power 3 answer. Exponential notation, correct है ना? आसान, बहुत ज़्यादा आसान ये क्वेश्चंस। ओके स्टूडेंट्स, चलिए 729 करेंगे अभी, आप इसको नोट करिएगा, इसके बाद करेंगे 729 के students. Note it down quickly. All right students, ठीक है, 729 को देख लेते हैं। 729 किस नंबर से डिवाइड होगा देखते हैं भाई। 729 किस नंबर से डिवाइड हो जाएगा? 7 8 9 9 9 18 18। Sum of digits is 18, 18 divisible by 3, तो this is also divisible by 3। 3 2 ज़ा 6, 3 2 ज़ा 6, 1 और 2, 3 4 ज़ा 12, 3 3 ज़ा 9, 4 5 6 7 8 9। Again sum of digit is divisible by 3, 81। Again sum of digit is divisible by 3, 81 divided by 3, you will get 27. 3 9 are 27, 3 3 are 9, 3 1 are 3. All right, 729, 1 2 3 4 5 6, 3 into 3 into 3 into 3 into 3 into 3. एक काम करते हैं, एक ही साथ लिखते हैं, इसको शिफ्ट कर देते हैं। 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 3 to the power 6। Students, क्या इसका आंसर कुछ और भी आ सकता है क्या? थोड़ा दिमाग पे जोर लगाइए और मुझे बताइए क्या इसका आंसर कुछ और भी आ सकता है क्या? अगर आप इसका आंसर कुछ और देख पा रहे हैं, कर पा रहे हैं, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो भाई मैं आपको बताता हूँ। चलिए, अगर मैं इसको 3 से ना करूं, देखिए, और मैं कर रहा हूं, मैं इसको और मैं कर रहा हूं, और मैं कर रहा हूं, 729 9 से भी डिवाइड हो जाएगा, 729 9 से भी डिवाइड हो जाएगा। करके देखें, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, नाइन वन ज़ा nine, nine into nine into nine, nine की पावर थ्री। ऑल राइट, नाइन की पावर थ्री। ये आंसर भी ठीक है, ये आंसर भी ठीक है, क्योंकि दोनों में ही आंसर एक्सपोनेंशियल नोटेशन में है, एक्सपोनेंशियल नोटेशन में ही हमें देना था। आई होप आपको समझ में आ रहा है। और आप स्टूडेंट्स मुझे बताइए, क्या जैसे मैंने इसके दो तरह से करा, मैंने ये वाला क्वेश्चन दो तरह से करा, क्या आप फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट भी दो दो तरह से कर सकते थे क्या? मुझे आप बताइए स्टूडेंट्स, अगर कर सकते हैं तो क्या आंसर आएगा आप मुझे बताइएगा। All right, note it down quickly. इसके बाद करेंगे भाई next part. All right students, ठीक है, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next part three one two five. All right, three one two five. चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं, fourth, three one two five, correct. Last में फाइव है, फाइव से डिवाइड हो जाएगा, करके देखते हैं भाई फाइव से डिवाइड इसको। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, वन बचा, वन और टू ट्वेल्व, फाइव टू ज़ा टेन, टू बचा, टू और five twenty five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, ये हो गया one twenty five, one twenty five के डिवाइड फाइव से ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। तो बॉस क्या हो गया ये, three one two five equal to five into five into five into five into five, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, मतलब फाइव की पावर फाइव, फाइव की पावर फाइव। आ रहा है समझ में, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आंसर है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है बिल्कुल। तो ये हमारे चारों पार्ट हो गए हैं, ये आ गया हमारा आंसर, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से। जी हाँ, सारे पार्ट्स हो गए हैं और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया भी होगा। ऑल राइट किड्स, चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question. Identify the greater number wherever possible in each of the following. कौन सा ग्रेटर है आइडेंटिफाई करना है, इन दोनों में कौन सा बड़ा है, इन दोनों में कौन सा बड़ा है, इन दोनों में कौन सा बड़ा है, ये आपको बताना है। आसान सा एक क्वेश्चन, पहला पार्ट करते हैं भाई। देखिए पहले पार्ट में गिवन नंबर्स हैं four to the power three and three to the power four. तो पहले फोर टू द पावर थ्री, पहले फोर टू द पावर थ्री की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। We know that Four to the power three का मतलब four into four into four, four four the sixteen, four the sixty four, and three to the power four का मतलब three into three into three into three, three three ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री ज़ा एट्टी वन। डायरेक्ट भी आप कर सकते हो। कौन सा बड़ा है इसमें? Since eighty one greater than sixty four, eighty one का मतलब three raise to the power four, therefore three raise to three raise to the power four is greater, three raise to the power four is greater. बात समझ में आ रही है? आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा, समझ में आ गया होगा। ऑल राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है ना? है ना बेहतरीन? जी हाँ सर, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। चलिए बढ़ते हैं आगे। इसको आप जल्दी से नोट कर लो। इसमें कौन सा बड़ा है भाई? Three two raise to the power four बड़ा है। ध्यान से मेरी बात सुनिए, अगर four raise to the power three, three raise to the power four ऐसा लिखा है तो आप एजम्पशन नहीं करेंगे, अपना दिमाग नहीं चलाएंगे। कभी आप सोचें कि भाई ये फोर बड़ा है, बेस यहाँ बड़ा है, इसे बड़ा कर दो, यहाँ टिक लगा दो, या फिर ये पावर बड़ी है इससे यहाँ टिक लगा दो, ऐसा नहीं करना। इंडिविजुअली हमें सॉल्व करना पड़ेगा, इंडिविजुअली हमें सॉल्व करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। ऑल राइट, इसको नोट करिएगा। इसके बाद करेंगे बाकी के दो पार्ट्स। ऑल राइट, बाकी दो पार्ट्स भी कर लेते हैं जल्दी से, सेकंड पार्ट और third part. Five raise to the power three and three raise to the power five, correct. Solve करेंगे भाई वैल्यूज दोनों की, दोनों को सॉल्व करना आपसे बहुत अच्छे से आता है। Five raise to the power three का मतलब five into five into five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा one twenty five, three raise to the power five, three into three into three into three into three. देखिए भाई, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन थ्री ज़ा टू हंड्रेड फोर्टी थ्री। डायरेक्ट हम कर सकते हैं और आपको मैंने शुरू में बताया आप कैसे करेंगे अगर आप डायरेक्टली नहीं कर पा रहे तो। Since three hundred forty three greater than one twenty five, three hundred forty three का मतलब three raise to the power five, therefore three raise to the power five is greater. All right, आ गया समझ में? आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा बच्चों। ओके, तो जल्दी से नोट करिएगा। इसके बाद करते हैं third part. All right students, third part देख लेते हैं। Two raise to the power eight और eight raise to the power two, two raise to the power eight और eight raise to the power two. We know that Two raise to the power eight, two into two into two into two, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। भाई अगर आप डायरेक्ट कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पा रहे तो आप चार चार के ग्रुप में इसको कर लीजिए, चार चार में कर लो, दो दो में कर लो, it's up to you. Two two the four two the eight two the sixteen, two two the four two the eight two the sixteen, sixteen into sixteen मतलब सिक्सटीन का स्क्वायर याद होना चाहिए two hundred sixteen, two hundred fifty six या टू हंड्रेड सिक्सटीन, एक बार में करके देख लो भैया। टू हंड्रेड सिक्सटीन कैसे हो जाएगा, पंद्रह का दो सौ पच्चीस है, दो सौ छप्पन ही होगा, correct. Two two the four two the eight two sixteen, thirty two sixty four, one twenty eight, two hundred fifty six. जी हाँ, कभी कभी शॉर्टकट में गलत भी हो जाता है तो क्रॉस चेक भी कर लेते हैं, जैसे कि मेरा अभी गलत हो जाता ऐसा नो, लेकिन मुझे फिफ्टीन का स्क्वायर याद था टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन का स्क्वायर टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से बड़ा ही होगा, तो एकदम से अंदर से आवाज आई ना बाबू चेक कर लो, तो चेक किया तो ये आंसर आया two hundred fifty six. Okay, eight square देख लो भैया, एट स्क्वायर एट इंटू एट मतलब sixty four. Since two hundred fifty six greater than eighty sixty four, which one is greater? Two hundred fifty six का मतलब two to the power eight, two raise to the power eight is greater. हमसे पूछा गया है विच वन इज ग्रेटर, हमने बता दिया which one is greater. All right, note it down quickly. Okay students, तो ये वाले फोर क्वेश्चन के भी सारे पार्ट्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question. Next two parts भी इसी के ही हैं भाई। क्वेश्चन नंबर फोर के दो पार्ट और हैं, इनको भी जल्दी से देख लेते हैं प्यारे बच्चों। क्या गिवन है भाई पार्ट फोर में? गिवन है भाई hundred raise to the power two and two raise to the power hundred. Hundred raise to the power two तो हम कर लेंगे, लेकिन two raise to the power hundred करने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। कोई बात नहीं, तो फिर क्या कर सकते हैं, देखिए we know that we know that hundred raise to the power two का मतलब हंड्रेड की मल्टीप्लाई हंड्रेड से दो बार होगी बस। ये हो गया भाई one zero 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 zero. All right, अब क्या है, two raise to the power hundred, two raise to the power hundred मतलब टू की मल्टीप्लाई टू से सौ बार। अब सौ बार कैसे करेंगे भाई, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो हम बस जब तक मल्टीप्लाई करेंगे जब तक हमें एक वैल्यू इससे बड़ी नहीं मिल जाती, इससे बड़ी वैल्यू मिल गई इसका मतलब आगे मल्टीप्लाई करके और बड़ा नंबर आएगा और ये बड़ा हो जाएगा। ऑल राइट, और two raise to the power hundred इससे डेफिनेटली बड़ा होगा। चलिए देखते हैं कैसे। Two raise to the power hundred, two into two into two into two into two, One two three four five six seven eight nine up to hundred times. All right, मैंने ऐसे लिख दिया क्योंकि हंड्रेड बार लिखना बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा और बहुत ज़्यादा स्पेस भी ले लेगा। चलिए, two to the four to the eight to the sixteen, sixteen to the thirty two, thirty two to the thirty two to the sixty four, one twenty eight, two fifty six, five hundred twelve, five hundred twelve, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ आ गया, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, चलता रहेगा भाई ये, ठीक। अभी तक तो पंद्रह आया है, अभी और बहुत चांसेस बाकी हैं। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, एक हज़ार चौबीस, दो हज़ार अड़तालीस, कितना हो गया है two thousand forty eight, two thousand forty eight का double four thousand ninety six, four thousand ninety six का डबल फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स आ गया यहाँ तक भाई, यहाँ तक आ गया four thousand ninety six, four thousand ninety six. All right, into two into two into two into, चलता जाएगा ये। ऑल राइट, फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स का डबल करोगे कितना आएगा भाई, एट थाउजेंड समथिंग आएगा, फिर सिक्सटीन थाउजेंड समथिंग आएगा, और ये क्या है टेन थाउजेंड है। तो आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि यहाँ पर ये नंबर बड़ा आएगा भाई, ये नंबर बहुत ज्यादा बड़ा आएगा। तो हम लिखेंगे यहाँ पर स्टूडेंट्स, सिंस, सिंस यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा भाई, अब इसकी पर्टिकुलर वैल्यू तो हमें पता नहीं क्या है, तो हम लिखेंगे clearly, clearly two to the power hundred is greater than hundred raise to the power two. आप यहां पर और मल्टीप्लाई करके दिखा सकते हो, कैसे भाई, फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स, फोर थाउजेंड का डबल एट थाउजेंड और नाइन्टी सिक्स का डबल कितना हो गया, one eighty, one ninety two, one ninety two, जी हाँ, तो एट थाउजेंड वन नाइन्टी टू ऐसे आप दिखा सकते हो, correct. Into two into two into two, अब करेंगे आप तो सिक्सटीन थाउजेंड समथिंग आ जाएगा, सिक्सटीन थाउजेंड समथिंग की और आगे करेंगे तो और बड़ा हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो भाई ये क्वेश्चन को आप एग्जैक्ट वैल्यू निकालेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, हम डायरेक्ट करेंगे ऐसे ही क्लियरली, क्लियर, इस तरह से हम कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा बड़ा है वन जीरो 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 से, इस तरह से हम कर सकते हैं भाई। ऑल राइट, जल्दी से कर लो इसको note, quickly note it down students. एकदम आसान सा बढ़िया सा क्वेश्चन था, लेकिन ये वाला पार्ट बाकी पार्ट से थोड़ा सा अलग था। ऑल राइट, ये वाला पार्ट बाकी पार्ट से थोड़ा सा अलग था प्यारे बच्चों। I hope you understood this very well. All right kids, जी हाँ, समझ में आ गई बात। इसको और एक और तरह से हम कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? जब आप इसको करोगे टू की पावर हंड्रेड, टू की पावर हंड्रेड को आप लिख सकते हो टू की पावर टेन की पावर टेन, टू की पावर टेन की पावर टेन करके दिखाएं। चलिए एक और तरीके से करते हैं। इसको जब आप करेंगे ना तो ऐसे ना करके आप ऐसे कर सकते हैं। Two raise to the power hundred का मतलब स्टूडेंट्स, ये मैंने आपको इसलिए नहीं कराया क्योंकि ये रूल है, लॉज है, लॉज हम पढ़ेंगे आगे, इसलिए मैंने पहला प्रेफरेंस इसको नहीं दिया था क्योंकि लॉज अभी मैंने आपको नहीं पढ़ाए हैं। टेन की पावर टेन का मतलब हंड्रेड हो जाता है। आपको मैंने थोड़ा सा बताया था चैप्टर ओवरव्यू में, ए की पावर एम की पावर एन मतलब ए की power m into n, all right, m into n, ten into ten hundred. अब टू की पावर टेन क्या होगा भाई? टू की पावर टेन देख लो, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस की पावर टेन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, two two the four two the eight sixteen thirty two sixty four sixty four one twenty eight two fifty six two fifty six five hundred twelve one thousand twenty four. देखिए वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर की पावर टेन। अब देख लो भाई, आ रहा समझ में? वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर की पावर टेन करेंगे और यहां पर क्या है, हंड्रेड की पावर टू, हंड्रेड की पावर टू टेन थाउजेंड, और ये वन थाउजेंड समथिंग की पावर टेन है, तो ऑब्वियसली ये बड़ा आएगा भाई किससे, हंड्रेड की पावर टू से। ऑल राइट, हंड्रेड की पावर टू को आप लिख दो टेन थाउजेंड, उसके बाद आप लिख दोगे क्लियरली, बात समझ में आ रही है, clearly two raise to the power hundred greater than, all right, हमसे पूछा गया which one is greater, two raise to the power hundred is greater. बात समझ में आ रही है? I hope you understood this very well. Partition कर देते हैं students. All right kids, all right, जल्दी से इसको नोट कर लो, उसके बाद लास्ट पार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। अगर आपको समझ में आ रहा हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना students. Okay kids, last part देखते हैं इस वाले क्वेश्चन का। पार्ट है बॉस फिफ्थ पार्ट, क्या गिवन है देख लो भाई। गिवन है two to the power ten and ten to the power two, two raise to the power ten and ten raise to the power two. We know that We know that two raise to the power ten का मतलब अभी आपको मैंने बताया था, अभी पीछे हमने यही किया था और आंसर भी याद है मुझे, आपको भी याद होगा, one raise one thousand twenty four answer आया था। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, देख लो, two two the four two the eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight five hundred twelve one twenty eight two fifty six five hundred twelve one thousand twenty four, one thousand twenty four आ गया। और ten to the power two, so easy, ten into ten मतलब hundred. Since 1024 is greater than 100, 1024 का मतलब 2 raised to the power 10 greater than 10 raised to the power 2, therefore which one is greater? 2 raised to the power 10 is greater, is greater. All right, आसान सा बढ़िया सा ये क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा क्विकली स्टूडेंट्स, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। आई होप आपको बहुत बढ़िया समझ में ये आ रहा होगा। All right, note it down quickly. चलिए भाई बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑल राइट, ये रहा भाई next question. Express each of the following as product of powers of their prime factors. ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में पढ़ाया था, जहां पर बेसिक्स ऑफ exponents पढ़ाया था। क्या करना है भाई, हर एक को इस तरह से एक्सप्रेस करना है कि वो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स में आ जाए उसके। एक क्वेश्चन करेंगे और बिल्कुल माइंड में सेट हो जाएगी बात। अगर इसकी जगह पर कोई छोटा सा एग्जांपल लूं मैं, जैसे कि टेन, तो टेन को आप लिख दोगे टू इंटू फाइव, टू की पावर वन, फाइव की पावर वन। अगर मैं लूँ ट्वेंटी तो आप लिख दोगे two into two into five, two की पावर टू, फाइव की पावर वन। टू और फाइव क्या है, प्राइम फैक्टर्स है ट्वेंटी के। ऑल राइट, चलिए डिटेल में करते हैं, समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से, बिल्कुल भी टेंशन वाली बात नहीं है स्टूडेंट्स। जी हाँ, प्राइम फैक्टराइजेशन करना आपको बहुत अच्छे से आता है, नहीं आता है तो देखिएगा, और आता है तो भी देखिएगा भाई। 648 हमें करना है प्राइम फैक्टराइजेशन, मतलब डिवाइड करना है स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर से। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर क्या होगा? स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होगा सर टू। क्या ये टू से डिवाइड हो जाएगा? देख लो आप, लास्ट डिजिट है एट, एट एक इवन नंबर है। डिविजिबिलिटी ऑफ टू कहती है अगर किसी भी नंबर की यूनिट डिजिट डिवाइड हो रही है टू से तो पूरा नंबर टू से डिवाइड हो जाएगा। तो कर दो भाई, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, लास्ट डिजिट फिर से फोर, इवन फिर टू से, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ऑल राइट, फिर टू से कर दो, लास्ट डिजिट टू है, एट्टी वन। अब एट्टी वन टू से नहीं होगा, टू के बाद प्राइम नंबर आता है थ्री। चलिए थ्री से चेक करते हैं, थ्री से हो जाएगा भाई, थ्री टू ज़ा सिक्स, ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फिर से थ्री से हो जाएगा भाई ये थ्री नाइन ज़ा, फिर से थ्री से थ्री थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा। कब तक करेंगे? जब तक यहाँ पर वन नहीं आ जाता, जब तक यहाँ पर वन नहीं आ जाता। और बेटा ये फेयर वर्क है, इसको आप रफ वर्क मत समझना, इसको आपको नोट करना पड़ेगा। ऑल राइट, तो 648 फर्स्ट पार्ट और 648 हो गया बॉस, क्या हो गया? Two into two into two, एक दो तीन, और फिर three into three into three, all right, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। बात समझ में आ रही है? हमें करना है product of powers of their prime factors. तो प्राइम फैक्टर्स मिल गए हैं, प्रोडक्ट मिल गया है, पावर्स में और कर दो। पावर्स में करना कितना आसान है देख लो, तीन, टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर एक दो तीन चार। ऑल राइट, ये आ गया बॉस आपका आंसर, है ना आसान? I hope you understood this very well. क्या करेंगे? प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, जितने भी फैक्टर्स यहाँ पर आएंगे इन सब की मल्टीप्लाई करके लिखेंगे और फिर पावर्स की फॉर्म में लिख देंगे। टू की मल्टीप्लाई टू से तीन बार हुई, टू की पावर थ्री, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से फोर टाइम्स हुई, थ्री की पावर फोर। बात समझ में आ रही है? I hope you understood this very well. अभी और पार्ट्स करेंगे और सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, और ये भी आपको भाई मेंशन करना है, ओके, शो करना है, नोट कर लीजिएगा क्विकली। चलिए भाई बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकंड पार्ट देखिए बच्चों, 405, 405 का प्राइम फैक्टराइजेशन, 405 का प्राइम फैक्टराइजेशन। ओके देखिए भाई लास्ट में है फाइव, तो इसको फाइव से डिवाइड करें क्या, लेकिन हमें करना होता है स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर से पहले, तो ये थ्री से भी हो जाएगा क्योंकि sum of digit is divisible by three. Five plus four nine, three की डिविजिबिलिटी, सारे नंबर्स नंबर में जितनी भी डिजिट्स हैं सबका सम कर लो, सबको ऐड कर लो, अगर वो सम डिवाइड हो जाएगा थ्री से तो पूरा नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो four plus five nine, nine divisible by three, तो ये पूरा थ्री से डिवाइड हो जाएगा। थ्री वन ज़ा थ्री, वन जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ऑल राइट, पाँच छः सात आठ नौ, इनका सम भी आ रहा है भाई, डिविजिबल हो रहा है थ्री से, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर से थ्री से डिवाइड, थ्री वन ज़ा थ्री, वन फाइव फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर से थ्री से डिवाइड, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और फाइव वन ज़ा फाइव। ऑल राइट, बात समझ में आ रही है। तो 405 can be express as product of product of 3 into 3, 3, 3, 3, 3 and 5, but according to question we have to express as powers of product of power of prime factors. 3 की पावर 1 2 3 4 into 5, ये आ गया बच्चों आपका आंसर। है ना आसान, बहुत ज़्यादा आसान, सुपर आसान क्वेश्चन। आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चन स्टूडेंट्स। क्लियर है ना? बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया करके करा रहा हूँ मैं आपको, और एग्जाम में भी आपको ऐसे ही करना है, बिल्कुल फेयर तरीके से। आपको मैं समझा भी रहा हूँ, लिखवा भी रहा हूँ, ध्यान रखना लिखवा भी रहा हूँ। एग्जाम में लिखना कैसे है, बिल्कुल इस तरह से आप अपनी बात को प्रेजेंट करके आएंगे स्टूडेंट्स। नोट कर लीजिएगा जल्दी से बच्चों। ऑल राइट किड्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं थर्ड पार्ट। जी हाँ, थर्ड पार्ट देख लेते हैं, सारे पार्ट्स करने हैं हमें। थर्ड पार्ट देखिएगा बच्चों, 540 लास्ट में है जीरो, जीरो है इवन नंबर, तो 540 डिवाइड हो जाएगा 2 से। टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और जीरो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन जीरो फाइव ज़ा। ऑल राइट, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, थ्री से कर दो भाई, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर्टी फाइव, थ्री से कर दो भाई फिफ्टीन, थ्री से कर दो भाई, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ऑल राइट, और फाइव से कर दो भाई, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव थ्री ज़ा वन थर्टी फाइव, वन थर्टी फाइव टू ज़ा टू सेवेंटी, टू ज़ा फाइव फोर्टी। बात समझ में आ रही है? तो हम इसको लिख सकते हैं therefore 540 can be express as 2 into 2 into 3 into 3 into 3 into 5, एक दो, एक दो तीन चार, एक दो, एक दो तीन और ये चार। ऑल राइट, 2 की पावर 2, 3 की पावर 2, नहीं 3 की पावर 3, 1 2 3, तीन तीन है भाई, 5। इसलिए मैं इसको ब्रैकेट में करता हूं ताकि कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन ना क्रिएट हो। ऑल राइट, लाइक दिस, ये आ गया बॉस आपका आंसर। आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे ये आसान आसान क्वेश्चंस, प्रेजेंटेशन बिल्कुल क्लियर हो गई होगी किस तरह से आपको प्रेजेंट करना है अपने आंसर्स को। ऑल राइट, आसान है और ये क्वेश्चन इतना ज़्यादा आसान है और इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टेंथ क्लास में भी है ये। जी हाँ, टेंथ क्लास में भी ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा पहले ही चैप्टर में। ओके स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट ये रहा भाई, थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो। बहुत इजी है प्राइम फैक्टराइजेशन करना, आपसे करना भी आ गया होगा। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव ज़ा twenty five, all right, fifteen, sorry, three five ज़ा फिफ्टीन, और सात और पाँच बारह, फिर थ्री से हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब ये फाइव से कटेगा भाई, प्राइम नंबर से ही, प्राइम फैक्टर से ही हमें काटना पड़ता है इसको। तो भाई ये हो गया three six zero zero equal to two into two into two into two, one two three four, three into three and five into five. भाई ब्रैकेट लगा दो, जी हाँ, क्योंकि अब हमें पावर्स लगानी है। ऑल राइट, ये देखिएगा टू की पावर एक दो तीन चार, ऑल राइट, थ्री की पावर एक दो, फाइव की पावर एक दो, ये आ गया बॉस आपका आंसर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। All right, note it down quickly students, बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत बहुत ज़्यादा आसान है ये बच्चों। All right kids, note it down quickly बच्चों, जल्दी से इसको नोट कर लो। ऑल राइट स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स स्क्रीन पर स्टूडेंट्स। सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाई करना है भाई, क्या करना है इन क्वेश्चंस को सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई मतलब इनको बहुत सिंपल तरीके से हमें लिखना है स्टूडेंट्स। जल्दी से क्वेश्चंस को पढ़ लो एक बार क्विकली, देख लो भाई कैसे करना है सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई करना है, आंसर फाइंड करना है भाई, बहुत ईजी तरीके से ये क्वेश्चन हो जाएगा। देखिए भाई, फर्स्ट पार्ट सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे और सारे पार्ट्स मैं आपको कराने वाला हूं। देखिए भाई, फर्स्ट पार्ट देखिए, टू इंटू टेन की पावर थ्री, सिंप्लीफाई करना है। टू इंटू टेन की पावर थ्री को आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, ten into ten into ten करके भी कर सकते हो। डायरेक्ट करोगे तो भी और टेन की पावर थ्री करोगे तो भी आंसर यही आने वाला है, करेक्ट। ये आ गया बॉस आपका आंसर। कुछ भी नहीं था, सिंप्लीफाई करना है, वैल्यू निकालनी है, दैट्स इट। सेकंड पार्ट देखिए, बहुत ज्यादा आसान है भाई। सेकंड पार्ट देख लेते हैं अब। सेवन की पावर टू इंटू टू की पावर टू, ऑल राइट, सेवन की पावर टू का मतलब सेवन इंटू सेवन और टू की पावर टू का मतलब टू इंटू टू, डायरेक्ट भी आप कर सकते हो। Seven into seven forty nine, two into two four, forty nine की फोर से मल्टीप्लाई कर दो, one ninety six is the answer.
All right, nine four ज़ा thirty six, three carry, four four sixteen, seventeen eighteen nineteen. जी हाँ, हाउ इजी इट इज, कितना ज़्यादा ये आसान है स्टूडेंट्स। चलिए बॉस एक और क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट देख लेते हैं, two to the power three into five. Two to the power three हमें याद है, two to the four to the eight, eight into five, eight five ज़ा फोर्टी। बच्चों वाले क्वेश्चंस बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fourth part, three into four raise to the power four. Three into four raise to the power four का मतलब four into four into four into four. All right, क्या आएगा आंसर जल्दी से बताइए। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा sixty four, sixty four into four. All right students, three into four four ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव। थ्री की मल्टीप्लाई टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स से करो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, वन कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और one sixteen, one carry, three two ज़ा सिक्स और one seven, seven hundred sixty eight is the answer. जी हाँ, सारे आंसर्स चेक कर लो एक बार जल्दी से अपनी आंसर शीट में सही आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। चारों पार्ट आपके सामने है, जल्दी से इनको चेक कर लो स्टूडेंट्स। ऑल राइट किड्स, हो गया सॉल्व? जी हाँ सॉल्व हो गया सर, आंसर भी ठीक आ रहे हैं सर। चलिए भाई फोर पार्ट हो गए हैं, कुछ और पार्ट्स इसके हो सकते हैं। जी हाँ, अभी चार पार्ट और हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, हम सॉल्व करेंगे बच्चों। चलिए फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट तो देखते ही आंसर आ गया। अगर आप देखते ही इसका आंसर बता पा रहे हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए भाई जल्दी से, वीडियो को लाइक करिए भाई। यहाँ पर चाहे कुछ भी आए, जीरो से मल्टीप्लाई हो रही तो आंसर जीरो आएगा, दैट्स इट, मुझे आगे सॉल्व करना ही नहीं है। यहाँ पे चाहे कुछ भी आ जाए, इसकी मल्टीप्लाई जीरो से हो रही है तो आंसर जीरो, तो इस पूरे की मल्टीप्लाई जीरो से करिए आंसर जीरो। ऑल राइट, मैंने ये सॉल्व ही नहीं करा। नेक्स्ट पार्ट, सिक्स्थ पार्ट देखो बच्चों, सिक्स्थ पार्ट है five raise to the power two into three raise to the power three, five raise to the power two, five into five, three raise to the power three, three into three into three. All right, direct भी आप कर सकते थे। Five raise to the power two मतलब फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव आपको याद है, थ्री क्यूब थ्री थ्री नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आपको याद है। ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन से करो जल्दी से, क्या आएगा? ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन से करेंगे, क्या आंसर आ जाएगा भाई? करके देख लो भाई, मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थ्री कैरी, फाइव टू द टेन, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, सेवन टू द फोर्टीन, वन कैरी, टू टू द फोर और वन फाइव, फाइव चार पाँच छः सात और ये छः, छः सौ पिछहत्तर, six hundred seventy five is the answer.
All right students, I hope you understood this very well. Note कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स, जल्दी से इनको नोट कर लो प्यारे बच्चों। करेक्ट। आप लास्ट में ऐसे भी लिख सकते हो value of this is this, value of this is this, लेकिन ऐसे करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे करोगे तो थोड़ा काम आपका बढ़ जाएगा, लेकिन मार्क्स आपको यहाँ भी पूरे मिलने हैं, मार्क्स आपको वहाँ भी पूरे मिलने हैं। ऑल राइट, कैसे बता रहे हो सर, एक बार लिख करके बता दीजिए। चलिए मैं आपको लिख करके बता देता हूँ मैं कैसे कह रहा हूँ लिखने के लिए। देखो भाई सेवन्थ पार्ट के थ्रू हम जानेंगे। ये रहा seventh part, two raise to the power four into three raise to the power two, two raise to the power four, two into two into two into two, sixteen आएगा answer, you know very well. Three square का आंसर नाइन आएगा, you know very well. Two two four two eight two sixteen into three three nine, sixteen की मल्टीप्लाई नाइन से करेंगे तो क्या आएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। मैं कैसे कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ ऐसे, देयरफॉर लास्ट में इस तरह से लिखने के लिए value of two to the power four into three to the power two is one forty four. Last में आप ऐसे भी लिख सकते हो हर पार्ट में। ऑल राइट, ऐसे भी आप लिख सकते हो, नहीं लिखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, यहाँ पर आप आंसर लिख देंगे, एक ही बात है। ऑल राइट, चलिए नोट कर लीजिएगा जल्दी से इनको। ऑल राइट, चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं लास्ट पार्ट। ये रहा भाई लास्ट पार्ट, कर लेते हैं इसको जल्दी से। जी हाँ, eighth, three raise to the power two into ten raise to the power four. Three raise to the power two का मतलब नाइन और ten raise to the power four का मतलब एक दो तीन चार, ये हो गया नाइन, एक दो तीन चार। Therefore value of all right students, आसान सा एक क्वेश्चन और ये सारे पार्ट्स भी हो गए हैं complete students. Note it down quickly. Okay kids, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सेवन, सिंप्लीफाई। फिर से सिंप्लीफाई करने के लिए कहा गया है, देख लेते हैं भाई कितना ज्यादा आसान क्वेश्चन है ये। Minus four to the power three, base क्या है इस बार, बेस है नेगेटिव, और आपको मैंने बहुत अच्छे से समझाई हुई ये बातें। बेस नेगेटिव होने पर अगर पावर ऑड होती है तो आंसर आता है नेगेटिव, और पावर अगर इवन होती है तो आंसर आता है पॉजिटिव। ऑल राइट, ये बात आपको पहले से पता है। Minus four to the power three का मतलब minus four into minus four, minus four की मल्टीप्लाई माइनस फोर से तीन बार, इसका मतलब ये है भाई। ऑल राइट, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे भाई। अगर आप दो दो करके मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो भी कर लीजिए, और नहीं करना चाहते हैं तो हेल्प से उसकी हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे, आप माइनस फोर का क्यूब मत करो, आप माइनस फोर का क्यूब मत करो, आप फोर का क्यूब करो, टेंशन मत लो। आप माइनस को इग्नोर कर दो और क्यूब फाइंड कर दो, जैसा हमने पीछे किया था। फोर का क्यूब फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर। ऑल राइट, पावर क्या है तीन, तीन क्या है ऑड, आंसर क्या आएगा नेगेटिव, क्योंकि बेस नेगेटिव है, क्योंकि बेस नेगेटिव है, आंसर आएगा नेगेटिव। बात समझ में आई। अगर आप करते हो इन दोनों की मल्टीप्लाई पहले, आएगा आंसर प्लस का सिक्सटीन, प्लस का सिक्सटीन की मल्टीप्लाई माइनस फोर से करोगे तो भी आंसर माइनस का सिक्सटी फोर आएगा। बात समझ में आ रही है। तो आप इस रूल के अकॉर्डिंग या फिर आप डायरेक्टली दो दो करके भी कर सकते हो, you know very well कैसे करना है। ऑल राइट, इसको मैं अलग से लिख देता हूँ। आपको, आपने ये लिखा होगा अगर आपने पिछली वाली वीडियो देखी होगी तो, नहीं देखी वीडियो तो भाई ये लिख लो और वीडियो जाकर अभी देख लो। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं बच्चों। ये रहा भाई next part, minus three into minus two का क्यूब। देखिए डायरेक्ट करूंगा इसको मैं, माइनस थ्री माइनस टू का क्यूब, मैं फाइंड करूंगा टू का क्यूब, टू का cube eight, power odd, base negative, base negative power odd, answer आएगा नेगेटिव। बात समझ में आई। ये देखिए मैंने डायरेक्ट किया शॉर्ट में, मैंने डायरेक्ट किया शॉर्ट में। Minus three into minus eight, minus minus plus, same sign, answer positive, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर। ये आ गया बॉस आपका आंसर। भाई same sign answer positive, opposite sign answer negative, multiply में और डिवाइड में ऐसे होता है। Note it down quickly students, आसान सा बड़े सा ये क्वेश्चन नोट कर लो जल्दी से स्टूडेंट्स। क्लियर है? ओके किड्स। और हाँ एक चीज और, जब आप डायरेक्टली ऐसे करते हो ना, जब आप डायरेक्टली लिखते हो आंसर, तो आप यहां पर भी इस तरह से लिख सकते हो, सिंस माइनस वन की पावर ऑड आंसर नेगेटिव। यहां पे भी आप इस तरह से लिख सकते हो भाई, सिंस माइनस वन की पावर ऑड इसलिए आंसर नेगेटिव। ऑल राइट, नहीं भी लिखोगे तो भाई बहुत छोटी सी बात है, अंडरस्टूड है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मार्क्स आपको जब भी पूरे मिल जाएंगे। तो दो पार्ट्स हो गए हैं, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। ये रहा भाई नेक्स्ट पार्ट, पार्ट थर्ड।
माइनस थ्री की power two into minus five की पावर टू। देखिए भाई माइनस थ्री की power two, base negative power even, तो थ्री का स्क्वायर कर दो बस आप नाइन, आंसर आएगा positive, into base negative power even, five का स्क्वायर कर दो ट्वेंटी फाइव, फाइव का square twenty five, base negative power even तो प्लस का ट्वेंटी फाइव। बात समझ में आ रही है, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, रूल लगाया base negative power, base negative power even, power even तो आंसर पॉजिटिव। ऑल राइट भाई मल्टीप्लाई कर दो अब नाइन की ट्वेंटी फाइव से, you know very well, twenty nine five ज़ा फोर कैरी, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर कैरी, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन और फोर ट्वेंटी टू, two hundred twenty five आ गया भाई आंसर। ऑल राइट चलिए भाई फोर्थ पार्ट भी जल्दी से कर लेते हैं। लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का, minus two cube into minus ten cube. Students आपको एक बात पता है, अगर लॉज मैंने आपको पढ़ा दिए होते और फिर हम ये क्वेश्चंस करते तो और जल्दी ये क्वेश्चंस हो जाते हैं। ऑल राइट, लॉज लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाने वाला हूं, तो आप जब नेक्स्ट वीडियो कर लें, मतलब नेक्स्ट वीडियो जब आप देख लें, लॉज समझ लें, तो एक बार फिर से इन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिएगा, चुटकियों में ये क्वेश्चंस हो जाएंगे। चलिए भाई, minus two to the power three into minus ten to the power three, two का cube eight, base negative power odd, answer minus का, टेन का cube one thousand, base negative answer odd, power odd, answer negative. All right, यहां पर भाई लिखा जाएगा since minus one to the power odd, that's why answer negative, that's why answer negative. All right, तो minus minus plus same sign, answer positive, आठ के बाद तीन जीरो। ये हो गया भाई क्वेश्चन आपका complete. All right students, note it down quickly. आसान सा बढ़िया सा ये क्वेश्चन और एकदम बेहतरीन समझ में आ गए हैं आपके सारे क्वेश्चन स्टूडेंट्स। चलिए अब देखते हैं बहुत शानदार क्वेश्चन। जी हाँ, लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज का और शानदार क्वेश्चन है बिल्कुल। चलिए भाई देख लेते हैं क्या है। Compare the following numbers, compare करना है, बताना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। देखिए भाई कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को।
एक नंबर को मान रहा हूं मैं ए और एक को मान रहा हूं मैं बी। लेट ए और लेट बी। इसको मैंने ए मान लिया पहले वाले को, 2.7 इंटू टेन की पावर ट्वेल्व। अभी सिर्फ मैंने लिखा है, अभी मैंने आपको समझाया नहीं है कैसे होगा, अभी मैं आपको बताऊंगा इसको करेंगे कैसे। 1.5 point five into ten to the power eight करेंगे कैसे ये मैं आपको अब बताने वाला हूं बच्चों। देखिए कैसे करते हैं कंपेयर। यहाँ पर टेन की पावर ट्वेल्व है, यहाँ पर टेन की पावर एट है। करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, जैसा आपके दिमाग में आ जाए वैसा आप कर लो, लेकिन मैं आपको एक आसान सा तरीका बता रहा हूँ कंपेयर करने का। टेन की पावर ट्वेल्व, टेन की पावर एट, या तो यहाँ पर टेन की पावर ट्वेल्व एट कर लो, या फिर यहाँ पर आप टेन की पावर ट्वेल्व कर लो, किसी तरह से, किसी भी तरह से। तरह क्या है वो भी बताऊंगा मैं आपको कैसे कर सकते हैं। फिलहाल अब ऑब्जेक्टिव समझो, एम क्या है कि ये एम क्या है कि इनको हम सेव कर लें, किनको सेव नहीं सेम कर लें, इनको हम सेम कर लें, ये और भाई ये, ये अगर किसी तरह से सेम हो जाए तो बस हम फिर इन्हें कंपेयर कर लेंगे। सपोज that ये भी टेन की पावर ट्वेल्व हो गया, इंटू टेन की पावर ट्वेल्व इंटू टेन की पावर ट्वेल्व, जब हम कंपेयर करेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, इन दोनों को कंपेयर कर लो भाई कि जो बड़ा वो वाला क्वेश्चन बड़ा, वो वाला नंबर बड़ा। बात समझ में आ रही है कुछ? तो अब हम कैसे करेंगे, टेन की पावर एट को टेन की पावर ट्वेल्व करो किसी तरह से, या टेन की पावर ट्वेल्व को किसी तरह से टेन की पावर एट करो। तो भाई टेन की पावर ट्वेल्व को हम टेन की पावर एट बहुत आसानी से कर सकते हैं, बहुत आसानी से टेन की पावर ट्वेल्व को टेन की पावर एट कर सकते हैं। कैसे, देखो ध्यान से। We know, we know that a equal to two in two point seven into ten की पावर ट्वेल्व, इसको आप लिख सकते हो टू पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर ट्वेल्व का मतलब टेन की मल्टीप्लाई टेन से ट्वेल्व बार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और टेन की पावर एट। बात समझ में आ रही है? देख लो, टेन की पावर एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ट्रिक समझ में आ गई। टेन की पावर ट्वेल्व को मैंने एक दो तीन चार टेन की पावर एट में लिखा। अगर आप इसको एक बार देख लेते हैं, इसको अगर आप एक बार करेंगे सॉल्व इस चीज को, तो यही आंसर आएगा भाई। ये बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? नहीं आ गई तो भाई देख लो, नहीं समझ में आई तो देख लो, थोड़ा सा और समझा देता हूं मैं आपको। टेन की पावर थ्री, टेन की पावर थ्री को आप क्या लिखते हो, ten into ten into ten. क्या इसको आप ऐसे लिख सकते हो, टेन Ten into ten hundred into ten, और हंड्रेड को आप लिख सकते हो टेन की पावर टू इंटू टेन। तो देख लो टेन की पावर थ्री का मतलब टेन की पावर टू और एक तीन, दो और एक तीन, इस तरह से ही मैंने यहाँ पे किया है, बस बस मैंने यही यहाँ पे रूल लगाया है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए भाई, अगर बात समझ में आ रही है तो बहुत बढ़िया बात है भाई, बहुत शानदार। Two point seven, two point seven into ten into ten into ten into ten, और टेन की पावर एट मुझे बनाना था, टेन की पावर एट को मैं बिल्कुल भी नहीं छेड़ रहा हूं, टेन की पावर एट एक साथ यहां पर आ जाएगा स्टूडेंट्स, ये देख लो टेन की पावर एट एज it is यहां पर आ गया। अब ये कर लो भाई सॉल्व। मल्टीप्लाई में डेसिमल राइट साइड चला जाता है, मल्टीप्लाई हो रही है एक दो तीन चार, चार बार टेन से मल्टीप्लाई हो रही है, मतलब टेन की पावर फोर से मल्टीप्लाई हो रही है। टेन की पावर फोर से मल्टीप्लाई होने का मतलब decimal four place right side चला जाएगा। तो ये टू पॉइंट सेवन था, यहां पर था, चार प्लेस आगे जाएगा, एक दो तीन, एक दो तीन चार, ये हो गया भैया सत्ताईस सौ। डेसिमल चार प्लेस आगे गया इंटू टेन की पावर एट। बस भाई अब ध्यान से देखो, सत्ताईस हजार इंटू टेन की पावर एट, सत्ताईस हजार इंटू टेन की पावर एट, one point five into ten की पावर एट, ये सत्ताईस सौ नहीं है, सत्ताईस हजार है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। बात समझ में आ रही है? Twenty seven thousand into ten की पावर एट, one point five into ten की पावर एट, टेन की पावर एट यहाँ भी है, टेन की पावर एट यहाँ भी है, बस ये कंपेयर कर लो भाई। टेन की पावर एट के साथ जो मल्टीप्लाई में है उनको कंपेयर आप इजीली कर सकते हो। Since one point five, one point five is less than twenty seven thousand, therefore one point five into ten to the power eight less than सत्ताईस हजार की ओरिजिनल फॉर्म क्या थी, टू पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर ट्वेल्व। आप ऐसे कर सकते हो भाई, बात समझ में आई? कंपेयर हो गया, कंपेयर हो गया भाई, वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर एट, one point five into ten की पावर एट, two point seven into ten की पावर ट्वेल्व, ये बड़ा है भाई, ये बड़ा है। बात समझ में आ गई? आप ऐसे कर सकते हो या इसको यहाँ पर, इसको यहाँ पर साइन चेंज करके लिख सकते हो। कंपेयर करना है, बस बताना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है students. I hope you understood this very well, बहुत अच्छे से आपको ये समझ में आ गया होगा बच्चों।
ऑल राइट किड्स, ये हो गया कंपेयर, क्लियर है? All right kids, A B की फॉर्म में भी आप लिख सकते हो, मैंने ए बी माना था, ए बी की फॉर्म में भी आप इसको लिख सकते हो बच्चों। I hope बहुत बढ़िया करके आपको समझ में आ गया होगा। और भी बहुत सारे तरीके हैं करने के, अलग-अलग अप्रोच आप लगा के कर सकते हो। ये वाली अप्रोच मुझे पर्सनली अच्छी लगती है। ऑल राइट, वैसे तो आप देख करके भी बता सकते हो, यहाँ पर सिर्फ इस वाले क्वेश्चन के लिए कह रहा हूं मैं, 10 की पावर 12, 10 की पावर 8, 2.7, 1.5, 2.7, 1.5 लगभग लगभग बराबर ही, इतना कोई फर्क नहीं आ रहा है। लेकिन ये 12 ये 8, तो ये वाला ऑब्वियसली बड़ा होगा। लेकिन भैया अपनी बात को लिखना भी पड़ेगा, समझाना भी पड़ेगा कि भाई किस तरह आपने बताया। तो प्रेजेंटेशन ये रही स्क्रीन पर, नोट कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स, क्विकली इसको नोट कर लो। I hope आपको बहुत बढ़िया करके समझ में आ गया होगा। ऑल राइट स्टूडेंट्स, कंपेयर हो गया, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो यहाँ पर, hence 2.7 into 10 to the power 12 is greater, is greater. All right students, clear है? चलिए भाई बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। स्टूडेंट्स क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आसान और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बढ़िया क्वेश्चन, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं कंपेयर करने के लिए। आप कंपेयर, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, कंपेयर तो कर लेते हैं मन में, उनको समझ में आ जाता है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, लेकिन लिखना कैसे है, अपनी बात को प्रेजेंट कैसे करना है, यह इंपॉर्टेंट है और वो मैंने आपको यहाँ पर सिखा दिया है। चलिए एक पार्ट और करते हैं और बिल्कुल क्लियर आपका ये हो जाएगा स्टूडेंट्स। ठीक है, एक पार्ट और कर लेते हैं। सेकंड पार्ट में एक को मान लो ए, एक को मान लो B. Let A equal to 4 into 10 raised to the power 14, 3 into 10 raised to the power 17. 4 into 10 raised to the power 14, 3 into 10 raised to the power 17. आ रहा है समझ में? I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा स्टूडेंट्स। ठीक है, नोट की, बस मैंने लेट किया है इनको। ऑल राइट, चलिए भाई, 10 की पावर 14, 10 की पावर 13, या तो 10 की पावर 14 को 10 की पावर 17 में कर ले, या फिर 10 की पावर 17 को 10 की पावर 14 में कन्वर्ट कर लें। कन्वर्ट मतलब लिख दे इस तरह से कि यहाँ पर 10 की पावर 14 आ जाए या फिर यहाँ पर 10 की पावर 17 आ जाए। ऑल राइट, मतलब ये वाला पार्ट सेम होना चाहिए किसी भी तरह से। अब वो करेंगे कैसे, देख लो ध्यान से। तो 17 को 14 करना आसान है, 17 को 14 करना आसान है, कैसे सर, देखते रहो, समझ में आ जाएगा। We know that b equal to 3 into 10 की पावर 17। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं 3 into 10 into 10 into 10, Ten into ten into ten मतलब टेन की पावर थ्री, और कब तक होना है? सेवनटीन तक होना है। तीन तो यहाँ पे आ गए, कितने बचे? टेन की पावर फोर्टीन बचा। ये बात समझ में आ रही है क्या? ये बात समझ में आ रही है? मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ इतना काम किया है भाई। टेन की पावर सेवनटीन को ten into ten into ten, ten की पावर फोर्टीन लिखा है। क्लियर है क्या? चलिए three into ten into ten into ten, और ये टेन की पावर फोर्टीन को मैंने कर दिया सेव कर दिया बिल्कुल अलग, क्योंकि मुझे यहाँ पर टेन की पावर फोर्टीन लिखा हुआ दिख गया था। इसको कर लो भाई सॉल्व। कैसे करेंगे? थ्री की मल्टीप्लाई टेन से, फिर टेन से, फिर टेन से, तो थ्री के बाद एक दो तीन जीरो इंटू टेन की पावर फोर्टीन। तो ए देखिए, ए ए देखिए आप फोर इंटू टेन की पावर फोर्टीन, बी देखिए थ्री थाउजेंड इंटू टेन की पावर फोर्टीन, टेन की पावर फोर्टीन यहाँ भी है, टेन की पावर फोर्टीन यहाँ भी है, टेन की पावर फोर्टीन यहाँ भी है, टेन की पावर फोर्टीन यहाँ भी है। बात समझ में आ रही है? अब दोनों जगह टेन की पावर फोर्टीन है, तो बस आप ये वाला नंबर कंपेयर कर लो। यहाँ पर फोर है मल्टीप्लाई में ए में, और यहाँ पर थ्री थाउजेंड है। Since three thousand is greater than four, therefore three thousand किस में आया था भाई? यहां पर आया था बी में। All right, B, therefore B है थ्री इंटू टेन की power seventeen greater than four into ten की power fourteen, hence three into ten की power seventeen is greater. All right, देखिए भाई इस क्वेश्चन को डायरेक्टली आपके माइंड में सॉल्व आपने किया होगा। यहाँ पर टेन की पावर फोर्टीन है, यहाँ पर टेन की पावर सेवनटीन है, यहाँ पर फोर्टीन है, यहाँ पर सेवनटीन है। ऑब्वियसली सेवनटीन, टेन की पावर सेवनटीन बड़ा होगा टेन की पावर फोर्टीन से। ऑल राइट, क्योंकि ये नंबर बड़े छोटे छोटे हैं, फोर और थ्री, हालांकि फोर बड़ा है लेकिन बस एक से बड़ा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट करेगा, तो ये ओवरऑल ये नंबर बड़ा हो जाएगा। लेकिन लिखना कैसे है, लिखेंगे कैसे, वो मैंने आपको बताया किस तरह से हम अपनी बात को प्रेजेंट करते हैं। मैं फिर से कहूँगा ये वाले क्वेश्चन सुपर इंपॉर्टेंट होते हैं, ये क्वेश्चन सुपर इंपॉर्टेंट होते हैं भैया, एग्जाम में आते हैं, कंपेयर करने वाले क्वेश्चंस, कंपेयर करने वाले क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। ऑल राइट, नोट कर लो इनको जल्दी से students, quickly please note it down. हो गया है नोट? जी हाँ, तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन, इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। अब हम इसके बाद करेंगे लॉज ऑफ exponents. बहुत सारे लॉज हैं, सारे बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि नेक्स्ट एक्सरसाइज, इसके बाद जो एक्सरसाइज आएगी सेकंड वाली, वो डिपेंड है लॉज ऑफ exponents पर। तो स्टूडेंट्स एक बार मैं आपको समराइज कर देता हूँ हमने क्या पढ़ाया। मैंने अभी तक आपको पहली वीडियो में पढ़ाया था चैप्टर ओवरव्यू, कि हम क्या क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया था बेसिक ऑफ exponents, मतलब इंट्रोडक्शन ऑफ exponents, क्या होते हैं exponents. ऑल राइट, बहुत डिटेल में पढ़ाया गया था। उसके बाद आपको पढ़ाई गई भाई ये एक्सरसाइज जो डिपेंड थी बेसिक्स ऑफ exponents पर। और अब नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम करेंगे laws. All right kids, thank you so much all of you. अगर आपको समझ में आ गया है मुझे कमेंट करके बताइए। आई होप आपको बहुत बढ़िया समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन कोई प्रॉब्लम है तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे कोई दिक्कत कोई परेशानी होगी नहीं क्योंकि सब कुछ हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। All right kids, thank you so much once again. It's time to say goodbye, but before the leaving, before leaving, I have very info, uh, important information for you regarding Magnet Brains. Magnet Brains is providing high quality education which is absolutely free. जी हाँ, बिल्कुल फ्री में हाई क्वालिटी एजुकेशन आपको मिल रही है यहाँ पर। Yes, here you can get free courses from class KG to class 12th. जी हाँ, हर कोर्स हर सब्जेक्ट का आपको मिल जाएगा। Every course set include NCERT questions, daily practice problems, conceptual videos, multiple choice questions, most important questions, quick revision videos of 15 minutes, and you also get live sessions which are absolutely free, where you can interact with your teacher live and you can ask your doubts. All right, apart from it, you will also get one shot revision videos, strategy videos, many more things are available. Students, these all things, these all stuff is available for CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board, and these all things available on all three platforms. जी हाँ, हमारी वेबसाइट पर www.magnetbrains.com हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर आपको ये सब कुछ मिलने वाला है, करेक्ट। और हमारी ऐप पर सेम नेम से ऐप है, प्ले स्टोर पर आप जाकर के देखिएगा, ये ऐप का इंटरफेस है, डाउनलोड नहीं की शानदार ऐप तो कर लीजिएगा भाई। और हमारे यूट्यूब चैनल पर भी सब कुछ मिलता है बॉस, एकदम फ्री में प्लेलिस्ट बनी हुई है। ये जो हिंदी मीडियम वाली वीडियोस है भाई, ये मिलेंगी आपको हमारे दूसरे चैनल पर, इसका नाम है magnet brain Hindi medium. All right, search करिएगा और जो भी आपका जानने वाला भाई पढ़ रहा हो हिंदी मीडियम में भेज दीजिएगा उसको लिंक, कह दीजिएगा मैग्नेट ब्रेन गड़ा है भाई, अब लो, अब तुम्हारे साथ भी बचो। All right, okay students, notes आपका वेट कर रहे हैं वेबसाइट पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में, 6 से लेकर 12 तक सारे सब्जेक्ट के ज़बरदस्त नोट्स आपका वेट कर रहे हैं। वेबसाइट पर क्लिक करिए, लिंक पर क्लिक करिए, वेबसाइट पर पहुंच जाइए और ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। स्टूडेंट्स, इंग्लिश अपनी अच्छी करना चाहते हैं तो English speaking course, English speaking course, spoken English course आपको मिल जाएगा। C U T N T S C olympiad जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी हम लोग करा रहे हैं। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मुझे पता है आप फेसबुक इंस्टाग्राम चलाते हैं तो सर्च करिए Magnet Brains, फॉलो करिए फेसबुक इंस्टाग्राम ट्विटर टेलीग्राम पर और बन जाइए मैग्नेट ब्रेन फैमिली का हिस्सा। It's time to say goodbye students. I am Salik, your maths educator. I will meet you soon in the next class. Till that, bye bye, be happy, keep learning, keep growing, keep exploring. Bye bye students.